देखो ये क्लास नाइन्थ का सेकंड चैप्टर में है। सेकंड चैप्टर में है द ईस्टर्न हिमालय। मैं हिमालय के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर दिया हूँ और हिमालय रीजन के बारे में भी मैं ऑलरेडी ये सब कुछ डिस्कस कर दिया हूँ। तो देखो इस वीडियो में मैं बताऊँगा ईस्टर्न हिमालय के बारे में, ठीक है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखो ईस्टर्न हिमालय, ये ईस्टर्न हिमालय नाम किस लिए हुआ है? क्योंकि ये इंडिया का ईस्ट में है, ये हिमालय ये इंडिया का ईस्ट में है, इसीलिए इसका नाम है ईस्टर्न हिमालय। तो ईस्टर्न हिमालय देखो पहले देख लेते हैं किसके स्टेट के ऊपर गया है और क्या-क्या नाम है। तो देखो जो ईस्टर्न हिमालय एक्सटेंड किया है अरुणाचल प्रदेश में जो है, अरुणाचल प्रदेश में जो है, अरुणाचल प्रदेश में इसका नाम क्या है? पाटकाई बाम। अरुणाचल प्रदेश में ईस्टर्न हिमालय का नाम है पाटकाई बाम। नागालैंड में नाम है नागा हिल, नागालैंड में नाम है नागा हिल, नागालैंड में नाम है नागा हिल। मिजोरम में नाम है मिजो हिल, मिजोरम में नाम है मिजो हिल। और गारो खासी जयंतिया, गारो खासी जयंतिया, ये तीन माउंटेन रेंज है मेघालय में, ठीक है। तो देखो ये है मेघालय में, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश में नाम है पाटकाई बाम, नागालैंड में नागा हिल, मिजोरम में है मिजो हिल और मेघालय में है गारो खासी जयंती। अब देखो ये गारो खासी जयंती ये तीन माउंटेन की वजह से वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा बारिश इस एरिया में होता है, यानी कि मेघालय में वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा बारिश होता है, पॉसिबल है मेघालय में वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा बारिश होता है, ठीक है। चलो ये एक बार पढ़ लेते हैं। अब देखो many tribes lives in Eastern Himalaya. Many tribes lives in Eastern Himalaya. They include Nagas, Mizos, Bodos, Mishmi, Monpas and and Taros. जो ईस्टर्न हिमालय में जो ट्राइब्स लोग रहने वाले हैं उन लोगों को क्या बोलते हैं? देखो उन लोगों को बोलते हैं नागा, मिजो, बोडोस, मिसमी, मोनपास, ठीक है। उन लोग ये ट्राइब्स का नाम है, ये ट्राइब्स का एक एक प्रजाति है, ठीक है। अब देखो ईस्टर्न हिमालय में, ईस्टर्न हिमालय में, ईस्टर्न हिमालय का मेघालय में सबसे ज़्यादा बारिश होता है। देखो the highest rainfall in the world occur Mawsynram in Meghalaya. Meghalaya में सबसे ज़्यादा बारिश होता है वो तीन माउंटेन की वजह से, गारो, खासी और जयंतिया माउंटेन की वजह से। The average annual rainfall one thousand one hundred eighty seven seven centimetre, तो सबसे ज़्यादा रेनफॉल इस एरिया में होता है, ठीक है। One to one twenty centimetre rainfall annually place where we live. आप लोग जिस जगह में हो इस जगह में रेनफॉल क्या है, वन हंड्रेड से लेकर वन ट्वेंटी तक, वन ट्वेंटी तक, वन फिफ्टी तक भी चले जाते हैं, ठीक है। तो इस जगह का से कितना गुना ज़्यादा सोच लो, बहुत ज़्यादा बारिश होता है, ठीक है। One thousand one hundred eighty seven centimetre Meghalaya का मौसिनराम वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट रेनफॉल यानी कि सबसे ज़्यादा बारिश होता है।
अब देखो इस जगह में कुछ डिस्कस किया गया है, झूम कल्टीवेशन के बारे में डिस्कस किया गया है। देखो झूम एक प्रिमिटिव टाइप का कल्टीवेशन है, जिस कल्टीवेशन में क्या करते हैं ज़्यादातर ईस्टर्न हिमालय में ये झूम कल्टीवेशन ज़्यादातर दिखाए जाते हैं। ईस्टर्न हिमालय में, ईस्टर्न हिमालय में ये झूम कल्टीवेशन ज़्यादातर दिखाए जाते हैं। झूम कल्टीवेशन एक प्रिमिटिव और सबसिस्टेंस टाइप का एग्रीकल्चर है, प्रिमिटिव और सबसिस्टेंस टाइप का एग्रीकल्चर है। झूम कल्टीवेशन में क्या करते हैं, देखो लोग क्या करते हैं, पहले एक जगह को माउंटेन रीजन का किसी भी एक एरिया को चॉइस करते हैं। चॉइस करने के बाद उसी जगह में, उसी जगह में जितने सारे पेड़ हैं, पेड़, पेड़ पर आग लगा देते हैं। अब देखो आग लगाने के बाद, आग लगाने के बाद वो ऑर्गेनिक मैटर का काम करते हैं। देखो इस जगह में आग लगा दिए हैं, इस जगह में आग लगा दिए हैं, ठीक है। ईस्टर्न हिमालय में ज़्यादातर देखा जाता है। आग लगाने के बाद उस एरिया में क्या होता है, ये देखो सब कुछ जलकर राख हो गया है, ठीक है। तो इसके ऊपर ज़्यादा बारिश होने के टाइम सीड फेंक देते हैं, ये लोग सीड फेंक देते हैं, ठीक है। सीड फेंकने के बाद, सीड फेंकने के बाद उसी जगह में क्रॉप उगते हैं और उसी से वो लोग चलाते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें प्रॉब्लम क्या क्या है, झूम कल्टीवेशन में प्रॉब्लम क्या क्या है, चलो एक बार देख लेते हैं झूम कल्टीवेशन में प्रॉब्लम क्या है, ठीक है। देखो the growing demand timber and the expanding timber trade. अब देखो ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, ज़्यादातर यूज़ किया जाता है टिम्बर यूज़ किया जाता है, यानी नांगल यूज़ किया जाता है उस एरिया में। And rapidly develop depletion, depletion यानी कि कम हो जाना, फॉरेस्ट कम हो, होते जा रही है। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है, depletion of forest. Jhum cultivation का प्रॉब्लम है डेप्लीशन ऑफ फॉरेस्ट, यानी कि फॉरेस्ट कम होते जा रही है। और ये एक प्रिमिटिव टाइप का एग्रीकल्चर यानी कि पुराना टाइप का एग्रीकल्चर है। सेकंड पॉइंट भी हो गया हम लोगों का। और क्या होता है देखो इस जगह में झूम कल्टीवेशन में पोर हार्वेस्ट, ये जो हार्वेस्ट करते हैं ये पोर, पोर होता है, ठीक है। तो इसकी वजह से भी बहुत प्रॉब्लम होता है। तो चलो ठीक है, ये वीडियो अभी मैं कंप्लीट कर दिया हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं और भी बताऊंगा। और देखो और कुछ है ट्राइबल डेवलपमेंट के बारे में, चलो डिस्कस कर देता हूँ। ये ईस्टर्न हिमालय में अगर ट्राइबल डेवलपमेंट करना होगा, ईस्टर्न हिमालय में ट्राइबल डेवलपमेंट करना होगा तो हम लोगों को क्या करना चाहिए। अगर ट्राइबल डेवलपमेंट करना होगा तो हम लोगों को उसी एरिया में पहले क्या करना होगा, उसी एरिया को डेवलप करना होगा। किसके थ्रू ना, एडुकेशन लगाना होगा। उस एरिया में स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ ये सब कुछ ओपन करना होगा, तभी ये ट्राइब्स लोग ज़्यादातर पढ़ पाएंगे, तभी ये लोग डेवलप्ड हो पाएंगे, ठीक है। अब देखो टी प्लांटेशन, माउंटेन रीजन में टी प्लांटेशन होता है, टी, टी सबसे ज़्यादा मिलते हैं असम में, ठीक है। टी एक प्लांटेशन क्रॉप है। Tea is a consumed not only Indian cities but its village. Most of our tea comes from eastern Himalaya. ज़्यादातर टी आता है ईस्टर्न हिमालय से। There are huge tea plantation in lower hill region of Assam. Assam से सबसे ज़्यादा टी मिलते हैं। The new leaves of tea bushes are bushes are और hand, hand plucked, then, then shred and dried machines, machines के थ्रू ये ड्राई किया जाता है। Tea is key commercial crop of Assam. ये असम का एक कमर्शियल क्रॉप है। चलो thank you. ये तो ऑलरेडी मैं सेकंड चैप्टर पूरा कंप्लीट कर दिया। सेकंड चैप्टर का इस नॉर्थन माउंटेन वाला पार्ट को मैं पूरा कंप्लीट कर दिया हूँ, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you.